श्री गंगानगर की सूरदगर सिटी थाना पुलिस ने अवैद मादक पदार्थों के खिलाफ चलाए जा रहे आपरेशन फ्लश आउट के तहत कारवाई करते हुए बाइक सवार तीन युफकों को 470 ग्राम हेरोईन सहीद गरफतार किया है बाइक सवार युफकों के कबजे से जब की गई 470 ग्राम हेरोईन की अंतरस्टी बज़ार में कीमत लगबग 2 करोड रुपे आ की जा रही है बताया जा रहा है कि बाइक पर सवार होकर तीनों सप्लेयर युवक बिकानेर से पंजाब की तरफ हैरोईन बेचने की फ्राक में जा रहे है थे लेकिन उससे पहले ही श्री गंगानगर की सुर्थगर्ड सिटी थाना पुलिस के दोरा नैशनल हाइवी नंबर 62 पर की गई नाके बंदी के दोरान पुलिस के हत्ते चड़ गए फ्रोर्थगर्ड बिकाने रोड है पर नाकावंदी की दोराने नाकावंदी तीन बैत्ती मोटर साइकल पर आए जिनको काबू किया तलाशी ली गी दोराने तलाशी इनके पाद 470 ग्राम हिरोईन ब्रांदी थी पूरताच की गई तो 45 किलो हिरोईन पूरो में जैसल मेर में पकड़ी गई थी और एक वेती बोटा सिंग राजपूर जिसका माम्मा है सोरूर सिंग जो पूरो में गिरता रहो चुका है एक साल पूर अब 470 ग्राम पर एपाईया रोज की गई और अनुसंदाना दिगरी सत्यनर्ट जिगतारा राजियसर कर रहे है झाल झाल झाल